हलो दोस्तों वेलकम टो फ्यूजर कॉप आयस दोस्तों आज हम पोस्ट इंडिपेंडनेस की सीरीज में आगे बढ़ेंगे और आज हम डिसकस करेंगे हिंदू कोड़ बिल के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको सबसे पहले कुछ बेसिक देख लेते हैं कि हिंदू कोड़ बिल की जरूरत क्यों थी इससे पहले जो वो लॉस थे जैसे हिंदू मुस्लिम एंड जो रिलीजन थे उनके लॉस को परसनल जो मतलब परसनल होते थे वो उनको गवान करते थे वो धार्मिक सास्त्रों के मातम से चलते थे लेकिन उनमें कुछ खामियां थी जैसे उसमें डाइवर्स के लिए कोई लीगल प्रावदान नी था इंटरकास्ट मेरिज के लिए कुछ नी था और अगर आपने अडाप्शन करनी है तो उसके लिए भी कोई प्रोविजन नी था आप के लिए तो सबसे पहले उसके लिए हिंदू कोड बिलकुल 1947 के अंदर इस बिल को कैबिनेट के जो है कैबिनेट ने अप्रूव करके रखा इसको पारलिमेंट के अंदर कि इसको हमने पास करवाना है फिर इसी बिल के उपर काफी ज़्यादा डिबेट्स बगरा होती है ठीक है उसक चीजें देखेंगे हम इसके अंदर में किस तरीके से इसको पास करवाए गया ठीक है तो एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वास्चन देख लेते हैं तो क्वास्चन है हमारे पास कि कॉंट्रवर्सी सरौंडिंग जब रिपबलिक बना उसके साथ में ये कॉंट्रवर्सी आई हिंदू कोर्ट बिल की ठीक है जिसमें क्लैश आफ आइडिलोजी थी जिसमें स्ट्रेन लेके आई ये रिलेशन के अंदर बीदिन कॉंग्रेस एंड कंट्री तो वट लेसन प्रेजेंट गोर्मेंट के लर्न जो कहता है यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट के बारे में तो इसमें बताया गया है कि इंडिया जब रिपबलिक बनी उसके साथ में हिंदू कोर्ट बिल का काफी बड़ा इशू आ गया जिसने की क्लैश आफ आइडिलोजी को प्रमोट किया मतलब डिफरेंट डिफरेंट वेट चली होती है उसके लिए क्या क्या लेसन ले सकते हैं तो यह कॉश्चन आपको राइट करना है चलिए हम स्टार्ट करेंगे अपना सबसे पहले बिल लाने की जरूरत क्यों थी तो बिल लाने की जरूरत थी क्योंकि काफी ज़्यादा इशू थे वोमेन को इंफिरियर समझा दाता था सुसाइटी के अंदर में पोलीगेमी प्रिविलेंट थी हिंदूस में मुस्लिम में अधर लीजन के अंदर भी इंटर कास्ट मेरिज पे प्रतिबंध था इंटर कास्ट मेरिज के लिए काफी ज़्यादा इशू थे कोई लीगल उसके लिए प्रुविजन नहीं होता था उनके फादर की ठीक है तलाक के लिए कोई provision नहीं था तलाक किस तरीके से होगा क्योंकि तलाक को हिंदू जो tradition थे उनमें जो marriage की उसको sacred समझा जाता था तो तलाक की बात करना भी गलत था ठीक है और divers को कोई legal status नहीं था intercast marriage के लिए issue थे तो इनी सभी issues को solve करने के लिए codification करनी जरूरी थी क्योंकि ये law जो थे जो normal से board होते है personal board होते है जो हमारे priest बगएरा होते है उनके द्वारा enforce किय जाते थे तो फिर इसके लिए reform लेके आने थे उसी के लिए जो अंबेत करजी थे वो उस टाइम law minister थे उन्हेंने bill present किया ठीक है तो अब देखेंगे what is Hindu code will तो Hindu code will क्या था ये था series of law इसमें काफी laws थे जैसे चार law की form में इसको पास किये गये था जो की intended था provide करवाना था इसने एक civil code मलब codify करना था जो हमारे law थे किन चीज़ों के लिए जो हमने पहले देखे polygamy, intercast, marriage इन सब को एक legal तरीके से handle करना था ताकि society की appointment हो सके उसके लिए ये हमारे पास Hindu code will था ठीक है तो next चलते है अब how it came into picture किस तरीके से ये picture में आया तो Hindu code will को create करने वाल थे डoktor B.R. Ambedkar जो की law minister थे first law minister हमारे उन्होंने इसको create किया था उन्होंने काफी priority दी थी आपको बतावगा कि आजादी से पहले भी उन्होंने social जो issues थे उनको काफी priority दी थी और उन्होंने यहां तक कह दिया था कि जो social issue है वो ज़्यादा important है आजादी से ठीक है तो उन्होंने अंग्रेजों के साथ मिलके social issue के लिए अंग्रेजों के साथ भी हाथ मिलाया ताकि society के appointment की जा सके उन्ही ने आजाद भारत के अंदर में इस bill को present किया और पंडी जवाला नेरू इनके साथ थे मतब इन दोनों का काफी ज़्यादा योगदान रहा इसके अंदर में आगे देखेंगे किस तरीके से इन्होंने इसको भढ़ावा दिया और इसके provision क्या थे इसके provision थे monogamy को mandatory कर देना था polygamy को खतम करना था और ये बिल drivers adoption सब के लिए हमने law ले के आना था ये कुछ इसके provision है और हिंदू कोडविल को इंट्रड्यूस करवाया गया अंबेदकर के त्वारा अंबेदकर जी के त्वारा इसको इंट्रड्यूस करवाया गया और constitutional assembly में इसको इंट्रड्यूस करवाया गया uniform civil court के लिए कि कोई right time नहीं हो था किसी चीज के लिए जो person है अगर उनकी intention अच्छी होती है तो वो किसी भी समय है जैसे अभी तो अजादी भी नहीं मिली लेकिन अंबेदकर जी ने introduce करवाया कि reform होने चाहिए तो next आता है इसमें कि बिल्को move कर दिया गया select committee के पास में जैसे आपने पढ़ा होगा लक्षमी कांत के अंदर बिल्को उसके उपर discussion होती है उसको send कर दिया जाता है select committee को वो उसकी scrutiny करती है ठीक है और इसमें 1948 के अंदर ये किया गया next के की गया parliamentary debates हो इसमें चार साल तक continue रही परलेमेंट की debates ठीक है journal election हुए उसके बाद फिर इसको जो bill पास करने की process थी वो आगे बड़ी क्योंकि इससे पहले काफी ज़्यादा protest हुए इसके बारे में जो हमारा bill था ठीक है तो इसमें हम ये देख सकते हैं कि काफी ज़्या हुआ इसको चार साल तक debate चली इसकी 1951 में 1951 के end तक हमारे journal election होने थे क्योंकि अभी तो constitutional assembly थी जो की elected नी थी तो first जो journal election होने थे 1951 के end में और 1952 के starting तक चले ये ठीक है तो अंबेतकर जी ने बोला कि जो 1951 के election है इन से पहले पास करवा दिया जाए बिल्को लेकिन इसके ओ और बाद में उन्होंने जब इन्होंने देखा कि election declare हो गए और बिल जो था उनका जो parliament के अंदर उसको withdraw कर लिया गया गोर्मेंट के दौरा कि election के बाद इसको पास करवाया जाएगा तो अंबेतकर जी ने resign कर दिया गोर्मेंट से ठीक है इन्होंने resign कर दिया 27 September 1951 को इन्हो पूश नहीं किया ये कर सकते थे लेकिन इतना पूश नहीं किया नहीं लेकिन आगे देखेंगे नेरुकी क्या भूमिका है इसके अंदर बिल को पास करवाने के लिए तो अब अंबेतकर जी ने resign कर दिया अब resign करने के पीछे काफी ज़्यादा debates हुई जो Congress के कुछ member थे व अब को equality लानी की बात कर रहा था तो उसमें issue क्या आगे सबको तो सबसे पहले issue आया कि सिर्फ हिंदू के लिए क्यों लेके आ रहे हैं जैसे लिए के लोग कई रहे हैं जैसे अंब जो है वो मुस्लिम से डरते हैं कि वो accept नहीं करेंगे इसको जो हमारे उनके laws को अगर छेड़ चाड़ की जाएगी तो वो accept नहीं करेंगे ऐसा कहना था है श्यामा प्रसाद मुखर जी का ठीक है तो उन्होंने बोला कि अगर आपने law pass करना है तो uniform civil code pass करो आप ठीक है और next आत है आप हिंदू की definition में जो हिंदू code bill में हिंदू की definition है उसके अंदर आप सिखों को कैसे एंटर करवा सकते हो तो उनको भी इसमें reservation थी next इसमें issue आता है कि first journal election जैसे मैंने बढ़ाया भी constitutional assembly ही थी जो कि ये law pass कर रही थी उसी को parliament माना जा रहा था 1951 के अंदर first लोगसभा के election हुए अभी वो नहीं हुए थे तो इनने बोला कि आपके पास में जब people का mandate ही नहीं है आप कैसे कर सकते हो उसको next था कि जो conservative थे हिंदू उनने बोला कि family system break हो जाएगा इससे जो diverse वगएर आप बात कर रहे हो उससे family system break हो जाएगा हिंदू tradition में जो family है उनको sacred माना जाता ह इसके बारे में ठीक है और उस time के प्रेजिडेंट डॉक्टर राजेंदर प्रसाथ सर्दार वल्लव भाई पटेल उनके जारा भी और काफी मदल मोहनमाल भी और जो traditional congressman थे उन्होंने भी opposition की इसकी तो काफी जादा position होई बिल्की फिर उसके बाद में अन्यरुजी ने उस इसकी opposition के लिए इवन जो women थी हिंदुमा सबसे belong करती थी उन्होंने भी opposition की और उन्होंने साथ मिलके राजेंदर प्रसाथ को letter लिखे यह जो है family को family जो system में हिंदूस का उसको destroy करतेगा ठीक है next आता है फिर इसको जैसे pass करवाने के लिए 1951 से पहले ही pass करवाने के लिए जो नेरुजी थे उन्होंने खेकिया उन्होंने सोचा कि पूरे बिलको एक बार में pass नहीं करवाया जा सकता हिंदू code भी ले उसके अंदर काफी provision है पूरे बिलको अगर एक बार में pass नहीं करव देते हैं बाकी बाद में देख लेंगे लेकिन वह भी pass नहीं हो पाया फिर अंबेत करने इसको इसको चार पार्ड में डिवाइट कर दिया था पहले हिंदू marriage act हिंदू सेशेशन act हिंदू minority and guardianship act हिंदू adoption and maintenance act तो इसमें डिवाइट कर दिया गए था लेकिन इन में से कोई भी पार्ट पास नहीं हो पाया election से पहले इसलिए यह फेल हो गया और डॉक्टर बिया रंबेत कर ने रिजाइन कर दिया next आते हैं अब first journal election हो गया 1951 and starting of 1952 तब तक चलते हैं तो first journal election होते हैं नहरुजी ने contest किया इसके उपर ये UP से चुनाव लड़ रहे थे ठीक है और इन हिंदू code bill हिंदू के खिलाप है तो आप इसको पास नहीं करवा सकते हैं और उन्होंने चैलेंज किया नहरु को कि अगर आप मानते हो कि ये सास्त्रों के हिसाब से तो आप आई ये election लड़िया और देखते हैं फिर तो नहरु ने election context किया और उनसे काफी मात्रा काफी है वो हम कर भी देंगे क्योंकि इनको भी लगता था कि इतना बड़ा मुद्दा है अगर इसमें sentiment ज्यादा हावी होगे लोगों के उपर और मैं हार गया तो वो गलत हो जाएगा तो इननों भी थोड़ा dilute कर दिया कि ठीक है सबकी participation ensure की जाएगी अगर आपको लगता है कि क मुद्दे के पर वो हार गए अब बचे सिर्फ नहरूख सिर्फ इनी के कंदों पर था कि हमने जो हिंदू कोड विल है उसको पास करवाना है अब इनके पास majority थी तो अब इनको कोई रोक नहीं सकता था तो इन्होंने काफी पुश किया इसको हालांकि थोड़ा dilute कर दिया था जो पहले वाला विल था उससे थोड़ा dilute कर दिया था लेकिन इन्होंने पुश किया टिटेल टिबेट हुई discussion हुई और 1955 में इसको पास कर दिया गया और यह चार लोव, marriage, maintenance, divorce इनको पास कर दिया गया पारलिमेंट के द्वारा next आता है जो हमारा question था उसको देखते हैं ठीक है तो सबसे पहले अगर हम recap करें क्या हमने देखा 1947 में बिल को introduce करवाया गया ठीक है 1948 के अंदर उसको select committee के पास बेज दिया गया फिर उसके बाद उसमें discussion हो उसको चार पार्ट में divide कर दिया गया लेकिन जो हमारे 51 के election थे जो हमारे 1951 के election थे उससे पहले उसको पास नहीं करवाया पाए तो बी आर अमबेदकर ने resign कर दिया ठीक है उन्हें resign किया नहरू जी इस मुद्दे के उपर फिर से जीत किया ठीक है अलाबाद से जीत किया और उन्हें पुश किया और इसको फिर पास करवा दिया गया बिल को तो इसमें message कह ले सकते हैं हम uniform civil code को पास करने के लिए first political will चाहिए आपको ठीक है जो हमारे politician थे अमबेदकर जी नहरू जी और अमबेदकर जी ने contest किया election इसी मुद्दे के उपर हलांकि नहरू जी जी ते अमबेदकर जी independent candidate के तावर पे हार गए लेकिन इनमें will थी कि इ criticism जेलना पड़ा उनको कहा गया कि आप autocrat हो ठीक है आप मतलब एक तरीके centralized power करना चाहते हो उनको remind करवाया गया कि उनकी cast कौन सी cast से आते हैं ठीक है और उनकी cabinet के जो colleague थे उन्होंने भी उनके वो साथ नहीं खड़े थे लेकिन अमबेदकर जी को पता था कि मैं किस बात के time ठीक है तो detailed discussion क्या है introduction की गई 1947 में 1955 में इसको पास किया गया तो काफी detailed discussion हो यह 8 साल तक तो वो हम सीख सकते हैं कि detailed discussion starting तो करो uniform civil code की फिर उसके बाद discussion करो लोगों से रायलो उसकी and next है कि intention should be right कोई right time नहीं होता जिस पे introduce करनी है लेकिन आपकी intention right होने चाहिए अब बियार अंबेदकर थे उनको इसी रूप में उनको जाना जाता था उनको इस तरीके से नहीं देखा किसी ने कि ये हिंदू धर्म को तोड़ना चाते हैं या किसी और तरीके से मतलब ये तो माना लोगोंने कि हिंदू धर्म को तोड़ना चाते हैं लेकिन उन्होंने उस तरीके से नहीं देखा जैसे आजकल अगर हम बात करते हैं uniform civil court की तो जैसे कुछ section है minority कि वो उसको सोचते हैं कि oppose उनके उपर थोपा जा रहा है उसको तो वो भी एक तरीके से intention ठीक है अंबेतकर जी secular थे तो लोगोंने follow किया उनको ठीक है तो ये हमें lesson मिलते हैं हमारे Hindu court bill से तो इसके बाद इसको pass करवा दिया गया 1955 के अंदर pass करवाया गया लेकिन थोड़ा diluted form में उसके बाद 19 2005 के अंदर इसको revise किया गया थोड़े और provision इसके अंदर अच्छे that exists in the country and see whether it satisfies the principle laid down in the constitution तो इनना का कि हमें जो भी मतलब उस टाइम बात ये भी चार रही थी कि पार्लेमेंट को क्या हक है परसनल लोग के बारे में बात करने के लिए तो उसी टाइम अमेतकर जीए का कहना था कि सिर्फ पार्लेमेंट को ही हक है जो लोग वहां पे चुनक्या हैं ऐसा कोई मतलब हमें social joint institution है हमें उनसे bond होके नहीं रहना चाहिए हमें आवाज उठानी चाहिए उनके खिलाप अगर वहां पे गलत हो रहा है हमारे पास constitution है अगर constitution values के खिलाप कोई चीज जा रही है तो उसका हमें विरोध करना चाहिए तो अगर present context में भी आपको बात तो आती या uniform civil code के ऊपर आपको ऐस से बगार आता है तो उसमें आप यींज कर सकते हो लेक्शे के बारे में देखेंगे ठोड़ा linguistive diversity के बारे में देखेंगे एंड फिर लेंगर्ज के isu के बारे में देखेंगे उसमें commercial language के बारे में देखेंगे and next देखेंगे linguistic reorganization के बा झाल झाल